Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. Guys, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Indian logic in easy language with example. मैं कोशिश करूंगा कि आज के इस क्लास में मैं आपको इस टॉपिक को बिल्कुल ईजी लैंग्वेज में समझा सकूं। मोस्टली मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स डरते हैं indian logic से, इनको लगता है कि indian logic बहुत टफ है, इस टॉपिक को हम छोड़ देते हैं क्योंकि चीज़ें समझ नहीं आती हैं हमें। तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि इस क्लास को देखने के बाद आपको टॉपिक ईजी लगेगा, because मैंने आज की इस क्लास में ना सिर्फ पिक्चर्स और डायग्राम डाले बल्कि मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिए हैं ताकि आप चीज़ों को रिलेट कर सकें और ईजी तरीके से समझ सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेक श्योर आप इस लेक्चर को एंड तक जरूर देखें ताकि आपको टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाए और इस वीडियो को शेयर भी कर दें उन सभी फ्रेंड्स के साथ जो भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं UGC NET की। So this is about me, जैसे कि आप सभी को पता है, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको UGC NET से रिलेटेड, असिस्टेंट प्रोफेसर जॉब से रिलेटेड एंड पीएचडी से रिलेटेड सभी तरह के ऑथेंटिक अपडेट मिलते रहें। इसके अलावा गाइस आप हमें टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक फॉलो कर सकते हो। इन सभी के जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। कई बार मैं वीडियो बना के अपडेट नहीं दे पाता हूँ तो मैं अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पे आपको अपडेट दे देता हूँ। और अगर आप फ्री में पी वाई क्यूज यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चाहते हैं डाउनलोड करना with answer, question paper with answer, तो आप सिंपली इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। और पी वाई क्यूज के अलावा अदर इंपॉर्टेंट पी डी एफ्स होती हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, मैं उनको डालता रहता हूँ इस ऐप पे, तो आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो फ्रॉम गूगल प्ले स्टोर। अगर आप iOS user हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। जो भी फ्री पीडीएफ्स हैं वो आपको इसी ऐप के होम पेज पर फ्री स्टडी मटेरियल के सेक्शन में अवेलेबल हो जाएंगे, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड लॉजिकल रीजनिंग का अभी हम डिस्कस कर रहे हैं Indian logic means of knowledge, इसको हम स्टार्ट कर रहे हैं आज की क्लास में। और प्रमाणास भी आज की क्लास में डिस्कस करेंगे हम, कुछ एमसीक्यूज भी डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास में हमारे यहाँ से यहाँ तक के जो टॉपिक है वो कवर होने वाले हैं, ठीक है। Then next class में डिस्कस करेंगे हम स्ट्रक्चर एंड काइंड्स ऑफ अनुमान, तो उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ठीक है। First of all guys let's understand what is Indian logic. Indian logic होता क्या है? Indian logic stand as one of the three original tradition of logic alongside with Greek and Chinese logic. Guys अगर हम बात करें पुराने टाइम की, अपने बहुत ही पुराने टाइम की अगर हम बात करें तो, तो उस टाइम पर आपने देखा होगा ग्रीक में बहुत सारे ऐसे मैथमेटिशियन रहे हैं, फिलोसोफर रहे हैं, लॉजिशियन रहे हैं जो कि बहुत फेमस हैं ऑल अराउंड वर्ल्ड। तो गाइज आपने सुना भी होगा कि जो जितने भी मतलब जो लॉजिक जैसे अरिस्टोटल थे, और अरिस्टोटल जो हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था स्क्वायर ऑफ अपोजिशन, और जो ये जो टॉपिक डिस्कस करें हम पॉलिसीज वाले, ये जनरली आपके ज्यादातर जो हैं ये टॉपिक ग्रीक से निकल के आए हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें मैथ में या साइंस में बात करें तो काफी सारे ऐसे लोग हैं जो कि ग्रीक से देखने को मिले हैं। ऐसे ही चाइना में हुआ है। चाइना में एक्चुअली हुआ क्या था कि जो अपने इंडिया के काफी सारे जो विद्वान थे वो चाइना चले गए थे। चाइना का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल चाइना के अंदर ही घुस गए थे, हिमालय हिमालय पे गए थे वो लोग, और हिमालय से फिर वो थोड़ा आगे को मूव करके तो वो चाइना में चले गए। तो ऐसा हुआ कि वो जो लॉजिक है वो कहीं ना कहीं इंडिया के ही बिलोंग करते हैं, लेकिन वो वो कहे जाते हैं चाइनीज, क्योंकि वो अब क्या है कि चाइना का हिस्सा है, चाइना का पार्ट है, तो इसलिए वो वहां का पार्ट बन गया। लेकिन सबसे अच्छी बात यह कि वो जो लॉजिक है वो इंडिया के लॉजिक ही हैं ओरिजिनली अगर देखा जाए तो, लेकिन वो क्योंकि इस टाइम पर चाइना में, तो इसलिए हमको चाइनीज लॉजिक के नाम से जानते हैं। तो अच्छी बात है ये क्योंकि हम हमारे पूर्वजों ने ही इनको बनाए हैं। The Indian tradition continue to develop through early to modern times. हम लोग बहुत पुराने टाइम से डेवलप कर रहे हैं और हर चीज में हमने डेवलपमेंट किया है। In the form of Navya Nyaya school of logic. अब जो नव्य न्याय का मतलब है कि नए स्कूल ऑफ लॉजिक बन गए, लेकिन पहले अगर हम बात करें तो पहले जो हमारे ट्रेडिशनली जो लॉजिक यूज किए जाते थे डे टू डे लाइफ में या बाकी चीजों में, जैसे पॉलिटिक्स हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, इसके अलावा आपका एस्ट्रोलॉजी हो गई। एस्ट्रोलॉजी आपको पता है इंडिया में कितने बड़े लेवल पे यूज की जाती है, जहाँ पे हम लोग अपने हाथों की रेखाएं दिखाते हैं। इसके अलावा हम लोग अपने हाँ क्या बोलते हैं जो आप बोलते हो ना कि हमारे राहु केतु जो इस तरीके से कुंडली वगैरह होती है, तो एस्ट्रोलॉजी में देखो हम लोग कितने पुराने टाइम से लॉजिकली चीजों को सोचते हुए आते हैं कि किस तरीके से आप आ, इसमें हम लोग ओवरकम कर सकते हैं, मतलब क्या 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 फ्यूचर जो है, फ्यूचर तो खैर नहीं कहेंगे, लेकिन हम ये कहीं ना कहीं देख पाते हैं, मतलब चीजों के पीछे लॉजिक हम लगा पाते हैं कि क्या है और क्या हो सकता है, there is what is the possibility. और गाइस पॉसिबिलिटी को ही लॉजिक कहा जाता है, बिकॉज हमेशा हंड्रेड परसेंट चीजें ट्रू नहीं होती हैं। तो यहाँ पर गाइज जो नव्य न्याय स्कूल ऑफ लॉजिक है ये भी आपके एग्जाम के पर्पज से इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे अपकमिंग क्लासेस में। लेकिन आज का हमारा मेन टॉपिक रहेगा indian logic और प्रमाणास, ठीक है। So what is the who is the father of Indian logic? Indian logic के फादर कौन है? सो गाइस indian logic के फादर कौन है? पाणिनि। पाणिनि जी को indian logic का फादर कहा जाता है। एंड ये फिफ्थ सेंचुरी बीसी में स्टार्ट हुआ था इनका डेवलपमेंट, जब इन्होंने किया था संस्कृत ग्रामर का फॉर्मुलेशन करने के लिए इन्होंने इन चीजों को स्टार्ट किया था। तो आपको पता है कि Sanskrit is the mother of all the languages, तो सबसे पुरानी जो लैंग्वेज है वो संस्कृत मानी जाती है। उस टाइम पर इस सब्जेक्ट की ग्रामर का जो फॉर्मुलेशन था उस वजह से लॉजिक बनाए गए थे और इस वजह से जो लॉजिक है बहुत पुराने माने जाते हैं। और सबसे अच्छी बात ये, मुझे तो सबसे अच्छी बात ये लगती है कि जो रीजनिंग है, जो ओरिजिनल ओरिजिनल लॉजिक है जो कि पहले सबसे पहले बनाए गए थे वो हमारे इंडिया में बने थे और जिनको हम ट्रेडिशनल लॉजिक के नाम से भी जानते हैं। सो, इन्हीं को डिस्कस करना है। बहुत कई बच्चे ना अपने दिमाग में इस तरीके से बातों को बिठा लेते हैं कि बहुत टफ है, बहुत हार्ड है। यार कुछ भी नहीं है। अगर आप डेली लाइफ में देखो तो आप डेली लाइफ में बहुत सारे ऐसे लॉजिक हैं जो कि आप यूज करते हैं। यही लॉजिक प्रमाणास की बात कर रहा हूं मैं, जो मैं प्रमाणास आज डिस्कस करूंगा, जो indian logic बहुत पहले बने थे हमारे इंडिया में, वही लॉजिक आप डेली लाइफ में यूज करते हैं, लेकिन आपको पता नहीं चलता है कि आप उनको यूज कर रहे हैं। जैसे एक एग्जाम्पल लेके मैं बताता हूं आपको, एग्जाम्पल लेता हूं। सपोज करो अगर आप सुबह सुबह सो के उठे, आप सुबह देर तक सो रहे थे, दस बजे तक आप सो रहे थे। जब आप सुबह देर से सो के उठे दस बजे, जब आप बाहर निकल के देखते हो तो सड़क गीली थी, पानी भरा हुआ था चारों तरफ, देखा पार्क में भी पानी भरा हुआ है, सड़क भी गीली पड़ी हुई है, देखा छत पे गया तो छत, छत भी गीली पड़ी हुई है। तो इससे आप क्या अंदाजा लगाओगे? आपको ये लगेगा कि बारिश हुई है, यही सोचोगे ना। तो जो आपने लॉजिक लगाया कि हर जगह अगर गीलापन होगा, पानी भरा होगा, तो इसका मतलब क्या है कि बारिश हुई है। तो कहीं ना कहीं आप एक लॉजिक लगा रहे हो, और ये ये ही यही तो लॉजिक है। ये लॉजिक हमारे बहुत बड़े बहुत पुराने टाइम पे पूर्वजों ने बनाए थे और ये आपके indian logic के ही पार्ट है। मैं आपको डिस्कस करूंगा आज की क्लास में। तो ये डे टू डे लाइफ में आप लोग यूज करते हैं, बट आप लोग अवेयर नहीं उन चीज उन चीजों से। आज मैं आपको आज की क्लास में इन चीजों इन चीजों से अवेयर कराऊंगा, फिर आप लोग बताना बाद में, मतलब अपने मन में सोच लेना कि आप इसमें से कितने ऐसे लॉजिक हैं जो कि आप डेली लाइफ में यूज करते हैं, ठीक है। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं प्रमाणाज। प्रमाणाज होते क्या है? What is pramana? Meaning in Sanskrit अगर हम बात करें इसकी मीनिंग की, तो इसको हिंदी में कहते हैं मेजर, मतलब इंग्लिश में मेजर कहते हैं एज ए टर्म, और हिंदी में कहते हैं मापना, मतलब नापना, किसी चीज को मेजर करना। In Indian logic the means by which one obtains accurate and valid knowledge about the world, दुनिया के बारे में सटीक और वैध ज्ञान प्राप्त करना, इसको कहा जाता है प्रमाणा। जैसे सपोज करो एक बच्चा दुनिया में पैदा हुआ है, आज ही पैदा हुआ है, उसे दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं पता, तो क्या होगा, धीरे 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 वो चीजें सीखता है कि भाई इस तरीके से बात की जाती है। अगर वो इंडिया में पैदा हुआ तो उसे हिंदी बोलना आ जाता है ऑटोमेटिकली, आता ही नहीं आता। और अगर वो अंग्रेजों अंग्रेजों के देश में पैदा हुआ है, अमेरिका में पैदा हुआ है, तो उसे अंग्रेजी बोलना आ जाएगा। तो वो ऊपर से सीख के नहीं आया था, दुनिया में आके उसने सीखा है। तो कैसे सीखा? चीजों को ऑब्जर्व करके। उसने देखा कि मम्मी क्या बोल रही है, उसने देखा कि मेरे पापा क्या बोल रहे हैं। अगर इंडिया में है तो वो समझ समझेगा कि सेब होता है खाने की चीज। अगर अमेरिका में तो वो सोचेगा कि एप्पल होता है, जिसको एक फ्रूट होता है जिसको खाते हैं हम लोग, है ना। तो ये एप्पल और सेब हमने सिखाया है उसे, उसने खुद ने चीजों को ऑब्जर्व किया है, वही चीजें उसने सीखी हैं। तो ऐसे ही हम लोग एज एन ह्यूमन बीइंग, जब हम दुनिया में पहली बार आए थे तो कोई लैंग्वेज ही नहीं थी, हमें नहीं पता था कि कौन सी लैंग्वेज हम बोले। समझ रहे हैं आप लोग? जो पहला इंसान था जो दुनिया में आया था उसे नहीं पता कि कौन सी लैंग्वेज है, क्या बोला जाए। तो वहां पर उसने ऑब्जर्व किया, दुनिया के बारे में एक्यूरेट नॉलेज जमा करना स्टार्ट किया, एक वैलिड नॉलेज कैसे समझा उसने दुनिया को, किस तरह के लॉजिक उसने इस्तेमाल करे, वो सब आपके प्रमाणास के अंदर आते हैं। तो प्रमाणास का मतलब क्या होता है? Obtain accurate and valid knowledge about the world, दुनिया के बारे में सटीक और वैध ज्ञान प्राप्त करना आपका प्रमाणा कहलाता है, ठीक है। तो गाइज अब हम समझेंगे कि प्रमाणा की कितनी टाइप्स होती हैं। सो देयर आर 6 टाइप्स। प्रत्यक्ष, जिसको हम परसेप्शन कहते हैं, अनुमान इन्फरेंस, उपमान कंपैरिजन, अर्थपट्टी इंप्लीकेशन, अनुपलब्धि नॉन एप्रीहेंशन, शब्द that is known as verbal testimony. अगर हम बात करें प्रत्यक्ष हिंदी में कहते हैं अनुमान, देन उपमान, देन अर्थपट्टी, देन अनुपलब्धि, देन शब्द। तो टोटल 6 आपके प्रमाणाज होते हैं जिनको कि आज की क्लास में हमें डिस्कस करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं एक एक करके।
प्रत्यक्ष में होता है धारणा कहते हैं एग्जैक्ट हिंदी में, अनुमान का तो अनुमान ही होता है। उपमान में हम तुलना करते हैं चीजों की, उपमान में क्या होता है, चीजों का कंपैरिजन किया जाता है, तुलना की जाती है। अर्थपट्टी होती है निहितार्थ, अनुपलब्धि होती है गैर आशंका, और शब्द होता है मौखिक गवाही, मतलब जो आपके वर्ड्स होते हैं। तो चलिए एक एक करके समझते हैं, तब आपको ज्यादा अच्छे समझ में आएगा, डिटेल में समझते हैं सभी को। तो गाइस पहला क्या होता है, परसेप्शन। पहला होता है प्रत्यक्ष प्रमाण। अब प्रत्यक्ष प्रमाण क्या होता है? प्रत्यक्ष दैट इज संस्कृत में कहते हैं that which is before one's eyes. जो चीजें हमारे आंखों के सामने हो रही होती हैं हम उन पे बिलीव कर लेते हैं कि वो चीजें वैसी ही हैं जैसे हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। जैसे बारिश हो रही है तो अगर हमने अपनी आंखों से देख लिया कि बारिश जो होती है वो आसमान से गिरती है जमीन पर, धरती पे गिरती है, तो इसका मतलब आपने अपनी आंखों से उन चीजों को विटनेस कर लिया, अपने आंखों से उन चीजों को देख लिया प्रत्यक्ष होते हुए, तो आप अपने दिमाग में ये सोच लोगे कि जब भी बारिश होगी तो वो आसमान से पृथ्वी की तरफ ही होगी। यस नो? कभी ऐसा हुआ है कि पृथ्वी से बारिश हो, हो रही हो आसमान की तरफ, कभी उल्टा पानी गया? आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो आप अपनी आंखों से देख लेते हो चीजों को होते हुए, आप उन पे बिलीव कर लेते हो कि हाँ ये चीजें ऐसे ही होती हैं, यस हाँ ये ऐसे ही होता है, ये सुनो। तो यहाँ पे क्या होता है, in Indian logic that enable person to have correct cognition of the world, और ये हमें दुनिया के बारे में सही अनुभूति करने में सक्षम बनाता है। सो, यहाँ पे क्या होता है, भारतीय तर्क में जो प्रत्यक्ष है उसको कहते हैं, जो कि किसी आंखों के सामने हो रहा है उसको हम प्रत्यक्ष बोलते हैं, जो एक व्यक्ति को दुनिया की सही अनुभूति कराने में सक्षम बनाता है। आपने एक डायलॉग भी सुना होगा, आई थिंक मूवी में डायलॉग है ये कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। आई थिंक ये शायद ये बाजीराव में शायद है या किसी मूवी में है ये डायलॉग, जिसमें कहता है कि प्रत्यक्ष को, प्रत्यक्ष को, दिस इज प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। अब प्रमाण मतलब होता है आपका एविडेंस, मतलब कोई एविडेंस की जरूरत नहीं है, जो आपकी आंखों के सामने हो रहा है, जो प्रत्यक्ष आपकी आंखों के सामने हो रहा है उस उसके लिए कोई एविडेंस की जरूरत नहीं है। जैसे सपोज करो कोई मर्डर कर रहा है आपकी आंखों के सामने, तो आपको पता ना कौन मर्डरर है, किसने मर्डर, मर्डर किया है और किसकी डेथ हो गई है, तो ये आपकी आंखों के सामने हो रहा है, इसमें कोई एविडेंस की जरूरत नहीं है, क्योंकि अपने आंखों से होते हुए देख लिया उस चीज को, तो वही है। अब आप उस चीज पे बिलीव कर लेंगे कि हाँ यही मर्डर, इसने मर्डर किया और इसका मर्डर हुआ है, ये सुनो। तो ये जो चीजें हैं आपके प्रत्यक्ष कहलाती हैं, जो कि डायरेक्ट आपकी आंखों के सामने होती है, जिसको आप अपनी आंखों से होते हुए देख लेते हो। अब ये प्रत्यक्ष दो तरह का होता है, एक होता है डायरेक्ट परसेप्शन, अनुभव, जिसको आप खुद अनुभव करते हो, खुद एक्सपीरियंस करते हो, होते हुए देख रहे हो पहली बार, दैट इज अनुभव। और नेक्स्ट होता है आपका इनडायरेक्ट परसेप्शन, जिसको हिंदी में कहते हैं रिमेंबर्ड स्मृति, मतलब इंग्लिश में, हिंदी में कहते हैं इसको हम याद किया गया, फिर स्मृति मतलब होता है रिमेंबर्ड, रिमेंबर्ड मतलब पुराने टाइम पहले कुछ हुआ था और अभी आपने उन चीजों को दोबारा से होते हुए देखा है। तो ये पास्ट एक्सपीरियंस है आपका, जो कि आपने पहले होते हुए देखा था और अभी वो दोबारा से हो रहा है। तो चलो मैं दोनों को समझा देता हूँ। ये आपके प्रत्यक्ष की ही दो काइंड होती हैं, समझ रहे हैं आप लोग। जो प्रत्यक्ष प्रमाण होता है इसकी दो टाइप्स होती हैं। पहली टाइप कौन सी है? डायरेक्ट परसेप्शन, और दूसरी टाइप कौन सी है? इनडायरेक्ट परसेप्शन। ठीक है, प्रत्यक्ष धारणा और अप्रत्यक्ष धारणा। तो चलिए इन दोनों को समझ लेते हैं फटाफट से एक एक करके। सो गाइस, पहली क्या होती है? डायरेक्ट परसेप्शन, जिसको हम कहते हैं अनुभव। ठीक है, आपने खुद एक्सपीरियंस किया है, खुद अनुभव किया है। तो इसको मैं समझाने से पहले मैं आपको बता दूं, जैसे सपोज करो एक एग्जांपल के तौर पे आप जंगल जाते हो और जंगल में आपने देखा कि जो एक शेर है, जो एक लॉयन है, वो पानी पी रहा है अपनी टंग से, जीभ से चाट चाट के पानी पी रहा है। ठीक है, तो जब वो पानी पी रहा है वहां पर, तो आपने अपनी आंखों से देखा उसको पानी पीते हुए। तो मुझे ये बताइए आप लोग, आप अपने दिमाग में क्या सोचेंगे? आप अपने दिमाग में यही सोच लेंगे कि जो लॉयन है वो इस तरीके से पानी पीता है कि भाई अपनी टंग निकालता है, मुंह लगाता है पानी में और पीना स्टार्ट कर देता है। हम लोगों की जैसे नहीं पीता कि ग्लास में पानी ले लिया या बोतल में पानी ले लिया, इस तरीके से नहीं पीता। वो कैसे पीता है? जैसे यहाँ पे आपको पिक्चर में दिख रहा होगा। तो ये आपके, क्योंकि आपकी आंखों के सामने हुआ था, आपने अपनी आंखों से होते हुए देखा था, तो आपने इस बात पे बिलीव कर लिया कि दुनिया में जितने भी लॉयन हैं वो सारे के सारे अपने टंग से पानी पीते हैं, अपनी जीभ निकाल करके पानी पीना स्टार्ट कर देते हैं, चाट चाट के पानी पीते हैं। ठीक है, तो ये था आपका डायरेक्ट परसेप्शन। सो ये कैसे हम लोग गेन करते हैं? Gaining knowledge from the sense object by our five sense organs. अब ये आपके जो पांच सेंस ऑर्गन्स हैं, इनका यूज करके ही आप इस चीज को समझते हो। तो गाइज जरूरी नहीं कि आप अपनी आंखों से ही देखो, जो आपके फाइव सेंस ऑर्गन्स हैं, अगर आपने उन ऑर्गन से डायरेक्टली परसेप्शन किया है, मतलब डायरेक्टली चीजों को एक्सपीरियंस किया है, तो भी वो आपके डायरेक्ट परसेप्शन में ही आ जाएंगे। जैसे स्मेल, आपने अपने स्मेल, अपने नोज से, अपनी नाक से स्मेल करके चीजों को समझ लिया कि चीजें कैसी हैं। टच कर लिया आपने स्किन से, ठीक है, जैसे सपोज करो एक सांप है, एक स्नेक है, जो स्नेक जा रहा है, उसको आपने टच कर लिया तो आपको पता चल गया कि स्किन, उसकी स्किन कैसी होती है, उसकी स्किन बहुत चिकनी होती है, बहुत फिसलनदार होती है। तो ये क्या है, आपने उसको टच करके उस चीज को फील किया है, तो इस वजह से उसको डायरेक्ट परसेप्शन कहा जाएगा। फ्रॉम आईज, आपने फ्रॉम आईज का मतलब अपनी आंखों से होते हुए देख लिया। साउंड, अपने कानों से सुन लिया किसी चीज के होते हुए। जैसे सपोज करो कोई मिस्टर ए है, मिस्टर बी के, के साथ आपकी बुराई कर रहा है, और वो ना दीवार दीवार के पीछे है, यहाँ पे दीवार है और आप यहाँ पे खड़े हो, आप समझ आप सपोज करो आप मिस्टर डी हो और मिस्टर ए कुछ बोल रहा है मिस्टर बी से, आपकी बुराई कर रहा है भर भर के, आप दीवार के पीछे खड़े हो, यहाँ पे खड़े हो, आपने सुन लिया कि अच्छा मेरी बुराई चल रही है दबा के, तो ये क्या है, दिस इज डायरेक्ट परसेप्शन, क्योंकि आपने अपने कानों से सुना है। यहाँ क्योंकि यहाँ पे दीवार थी, आपने देखा तो नहीं कि कौन था, लेकिन आपने कानों से सुन लिया और कानों से सुनने के बाद आपने इस चीज पे बिलीव कर लिया, क्योंकि आप जानते हो कि मिस्टर बी की आवाज कैसी है और आपको पता है कि ए बी पीछे खड़े और कोई नहीं है, तो आपको पता चल गया कि भाई जो ए और बी है वो क्या बोल रहे हैं, तो ये भी डायरेक्ट परसेप्शन है। टेस्ट कर लिया आपने अपने टंग से, तो ये भी आपका डायरेक्ट परसेप्शन ही कहलाएगा। जैसे नमक है, नमक को सपोज करो आपने टेस्ट कर लिया, काफी नमकीन लगा आपको, तो आप आपने ये रिजल्ट निकाल लिया, ये लॉजिक लगा लिया कि भाई दुनिया में जितना भी नमक है जो व्हाइट कलर का होता है वो आपका नमकीन होता है, ठीक है। तो दिस इज डायरेक्ट परसेप्शन। तो ये आपके पांच जो ज्ञानेंद्रियां होती हैं, इनका यूज करते हुए जब आप चीजों को समझते हो और चीजों को डायरेक्ट एक्सपीरियंस करते हो, इसको हम डायरेक्ट परसेप्शन के नाम से जानते हैं। क्लियर हो गया? आई होप मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। याद रखना, परसेप्शन की दो टाइप होती हैं, सॉरी प्रत्यक्ष प्रमाण की दो टाइप होती हैं, डायरेक्ट परसेप्शन और इनडायरेक्ट परसेप्शन। डायरेक्ट मैंने आपको बता दिया, अब हम समझेंगे इनडायरेक्ट परसेप्शन क्या होता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इनडायरेक्ट परसेप्शन समझ लेते हैं जल्दी से फटाफट से। So this is indirect perception. Indirect perception creates knowledge based on memory. आपकी याददाश्त, जो आपकी स्मृति है, जो आपकी याददाश्त है, उसके बेस पे ये जो है आप, आपको एक्सपीरियंस देता है, मतलब आपकी नॉलेज जो है बढ़ाता है। अप्रत्यक्ष धारणा स्मृति के आधार पर ज्ञान का निर्माण करती है। स्मृति मतलब पुरानी याददाश्त। जैसे आप जब पहली बार जंगल गए थे तो आपने देखा था कि जो शेर है वो अपनी जीभ से पानी पीता है, अपनी टंग से पानी पीता है। जब आप सेकंड टाइम जंगल जाते हो तो देखते हो कि वहां पर शेर जा रहा है, तो जैसे आप शेर जैसे आप शेर देखोगे वैसे आपको पता चल जाएगा कि अच्छा ये तो लॉयन है और ये अपने टंग से पानी पिएगा, है ना, ये सुनो। तो इस तरीके से जो है आप अपनी पुरानी याददाश्त, जो आपकी पुरानी याददाश्त है उसके बेस पर आप यहाँ पर रिजल्ट ड्रॉ कर रहे हो बस। लेकिन याद रखना यहाँ पर इनडायरेक्ट परसेप्शन का मतलब है कि आपने पिछले बार आपने अपनी पांच ज्ञानेंद्रियों में से किसी ज्ञानेंद्रिय का यूज किया था, उसी के बेस पे आपने चीजों को सीखा था और वही चीज उन्हीं का यूज करते हुए आप अब दोबारा चीजों को देखोगे तो समझ जाओगे कि हाँ चीजें कैसी हो रही हैं। समझ में आ रहा है, चीजें क्लियर हो रही हैं? जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया था आपको, ए है और बी है, ए आपकी बुराई कर रहा है बी से भर भर के, आप दीवार के पीछे खड़े हो डी, आपने कानों से सुन लिया कि अच्छा ऐसे वो चल रहा है, ये भी बुराई कर रहे हैं मेरी। अब अगले दिन जब आप आओगे ऑफिस, सपोज करो ऑफिस की बात है, अगर ये दीवार के पीछे दोनों जाते हैं ना ऐसे करके और आप यहाँ पे हो, आपको ये लगेगा कि पक्का बुराई करने जा रहे हैं। ये सुनो, ऐसा होगा नहीं होगा? ऐसे ही होता है, ये लॉजिक लगाते हैं हम लोग कि कल बुराई कर रहे थे, मैंने अपनी कानों से सुना था, हो सकता है दोबारा बुराई करने जा रहे हो, तो क्या करोगे आप दोबारा जाओगे दीवार के पास कि देखता हूँ आज क्या बातें कर रहे हैं। तो यहाँ पर जिस तरीके का आप लॉजिक यूज कर रहे हो दैट इज इनडायरेक्ट परसेप्शन, क्योंकि आपने पहले फील किया था उस चीज को, देखा था होते हुए, आपने एक्सपीरियंस किया था, तो नेक्स्ट टाइम भी आप समझ जाओगे कि अच्छा वही होने जा रहा है जो मैंने पहले देखा था। समझ रहे? आई होप अब तो समझ में आ गया होगा। गाइस जो नेक्स्ट टाइप का आपका प्रमाणा होता है दैट इज अनुमान। This is the second type of pramana, that is अनुमान। इसको कहते हैं इन्फरेंस, मतलब इसमें आप अनुमान लगाते हो। क्या करते हो? अनुमान लगाते हैं आप। तो it is a described as reaching a new conclusion and truth from one or more observation.
Sorry and previous truth by appeal applying reason. क्या कर रहे हो आप? आपने अपनी प्रीवियस जो आपने ऑब्जर्वेशन कर रखी है, आपने ऑब्जर्वेशन करनी है, आपने जो पहले जो प्रीवियस ट्रथ है उनको आप अप्लाई करोगे और रिजल्ट ड्रॉ कर दोगे। जैसे एग्जांपल के तौर पे observing smoke and inferring fire is an example of अनुमान। आपने देखा भाई जंगल में आ, जंगल में देखा कि जंगल से जंगल के ऊपर धुआं उठ रहा है बहुत भयंकर, तो अगर ये यहाँ पे अगर धुआं उठ रहा है तो इसका क्या मतलब है, कोई बताओगे मुझे? सोचो, सोच के बोलो कि क्या होगा। अगर वहां पे धुआं उठ रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई आग लगी होगी नीचे, पक्का आग लगी है जिसकी वजह से धुआं उठ रहा है। ये सुनो, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर एक या एक से अधिक अवलोकनों से एक नए निष्कर्ष और सत्य तक पहुंचने के रूप में वर्णित किया गया है। मतलब आपने पहले इन चीजों को, जो ट्रथ है इन चीजों पे आप अप्लाई करते हो पुराने ऑब्जर्वेशन से, समझ रहे हैं आप लोग। अब यहाँ पर क्या होता है कि पुराना ट्रथ है वो आप, क्योंकि वो आपको खुद का ट्रथ नहीं हो सकता किसी और का है, क्या पता आपके पापा ने आपको बताया हो बेटा अगर धुआं उठेगा तो आग लगी होगी नीचे, इस तरीके से। तो ये जो ट्रथ है ये हो सकता है किसी और ने भी बताया वो, मतलब पहले से ट्रथ है, ये पहले से ऐसा चलता हुआ आ रहा है, तो आप भी दोबारा से यकीन कर लोगे कि हाँ ऐसा होता है। आप अगर आप धुआं निकलते देखोगे तो सोच लोगे कि हाँ पक्का आग लगी होगी, समझ रहे हो। तो यहाँ पर जो आपका ये एक्सपीरियंस है ना, ये पहले से ट्रथ है, पहले से पक्का है कि हो, ऐसा हो रखा है तो ऐसा ही होगा, ठीक है। मतलब धुआं उठ रहा होगा तो वहां पे क्या होगा, वहां पर पक्का आग लगी होगी। तो ये क्या है, इन्फरेंस, अनुमान। यहाँ पे आप अनुमान लगा रहे हो कि हाँ भाई हो सकता है कि आग लगी हो, जबकि ऐसा होता ही है, अगर धुआं उठ रहा तो आग ही लगी होती है। तो इसको क्या कहेंगे हम, इन्फरेंस कहते हैं। क्लियर हो गया। नेक्स्ट गाइस इसमें आपका उपमान। उपमान का मतलब होता है कंपैरिजन, आप चीजों को कंपेयर करते हो। याद है हमने एनालॉजी पढ़ा था, अगर आप लोगों को याद होगा एनालॉजी, तो कहीं ना कहीं वहां पर आपकी जो ये जो चीजें हैं वो सिमिलैरिटी की तरफ जाती हैं, ठीक है। हिंदी मीडियम वाले बच्चे घबराए नहीं, अगले वाली स्लाइड में मैंने हिंदी में भी डाला हुआ है, तो अगर आप चाहें तो चीजों को हिंदी में भी समझ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं बता दूंगा हिंदी में भी। सो गाइज ये क्या होता है, उपमान मतलब मीनिंग इन संस्कृत का होता है comparison. In Indian logic by which one can have valid cognition of the world. दुनिया के बारे में आप समझते हो, जानते हो बाय कंपेयरिंग थिंग्स। उपमान describes knowledge imparted by means of analogy that is similarity. It is based on a comparison. चीजों के कंपैरिजन पे आप रिजल्ट ड्रॉ ड्रॉ कर देते हो, ठीक है। तो जैसे कि एग्जांपल लेके समझाता हूं तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे a person who had a cow in town, एक पर्सन के पास एक गाय है उसके घर में, in the past perceives a wild cow in a forest, perceives its similarity with the cow and then knows the similarity of the remembered cow with the perceived wild cow. तो गाइस यहाँ पे अगर उसके घर पे एक गाय है तो जब वो जंगल में जाएगा, जंगल में अगर उसने काउ को देख लिया तो वो समझ जाएगा कि भाई ये तो काउ है, इसको तो गाय कहते हैं, ये दूध देती है, गोबर करती है, है ना, और इस तरीके से होता है। तो ये गाइज इस तरीके से आप चीजों को कंपेयर करके भी अपने जो कंक्लूजन है, चीजों चीजों के बारे में जो समझ है वो बढ़ा सकते हो। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे सपोज करो एक अर्थ है, अर्थ पे आप रहते हो, पृथ्वी पे आप रहते हो, ऐसे ही मार्स है। तो यहाँ पे क्या करोगे आप, चीजों को कंपेयर करते हो, यस और नो। साइंटिस्ट भी तो कंपेयर करते हैं, साइंटिस्ट कंपेयर करते हैं कि भाई पृथ्वी पे कितनी ग्रेविटी है, पृथ्वी पे कितनी ग्रेविटी है, पृथ्वी पे कितनी ऑक्सीजन है और इसकी डिस्टेंस कितनी है सूरज से, सन से कितनी डिस्टेंस है। ये चीजें यहाँ पे कंपेयर की जाती हैं कि भाई कितना ऑक्सीजन लेवल है, कितनी ग्रेविटी लेवल है हमारे पृथ्वी के कंपैरिजन में, सन से कितनी डिस्टेंस है, ये सुनो, ताकि आप रिजल्ट निकाल सको मार्स के बारे में और डिटेल में जान सको कि मार्स पे कैसा एनवायरनमेंट है, क्या वहां पे इंसान रह सकते हैं। तो यहाँ पे आप कहीं ना कहीं एनालॉजी कर रहे होते हो। एनालॉजी का मतलब क्या होता है, सिमिलैरिटी। आप चीजों को कंपेयर करके नॉलेज गेन कर रहे होते हो। जब भी आप कंपेयर करते हो उसे हम कंपैरिजन कहते हैं और वो उपमान होता है। समझ रहे हैं आप लोग, इसे क्या कहते हैं हम, उपमान, दैट इज लॉजिक. उपमान हाँ, मतलब प्रमाण का एक टाइप ऑफ लॉजिक है। जैसे इसको देखो डेली लाइफ में आप कितना यूज करते हैं ना। सपोज करो अगर आप मार्केट में सामान लेने जाते हो, सपोज करो आपका, अगर आपको मोबाइल लेना है तो आप कंपेयर करते नहीं करते, बताओ आप लोग कंपेयर करते हो नहीं करते? चीजों को कंपेयर करते हैं हम लोग कि भाई अगर मुझे एमआई का फोन लेना है तो मैं ओप्पो के साथ कंपेयर करूंगा, ऐसे मैं वीवो के साथ, वीवो को देखूंगा कि वीवो पच्चीस हजार में या तीस हजार में क्या क्या प्राइस, मतलब क्या क्या फीचर ऑफर कर रहा है। फिर मैं एमआई के फीचर देखूंगा कि भाई एमआई के क्या क्या फीचर है। तो जब आप कंपैरिजन कर रहे हो उसका मतलब आप उपमान यूज कर रहे हो। ये हमारे पूर्वज बता के गए हैं कि इस तरह के लॉजिक आप डेली लाइफ में यूज कर सकते हैं ताकि आप चीजों के बारे में बेहतर तरीके से जान सकें। तो समझ रहे हैं किस तरीके से आप इन चीजों को डेली लाइफ में यूज करते हैं। समझ में आ रहा है कि indian logic जो है आप डेली लाइफ में यूज करते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता है कि ये indian logic का पार्ट है। समझ में आ गया हिंदी मीडियम वाले बच्चों, समझ में आ गया होगा आप लोगों को कि हम तुलना करते हैं चीजों की, हम तुलना करके देख रहे हैं दुनिया की वैध नॉलेज, मतलब दुनिया के बारे में, और हम डिटेल में जान सकते हैं अगर हम चीजों में समानता ढूंढें, दो चीजों के बारे में कंपेयर करना स्टार्ट कर दें तो हम उनके बारे में और डिटेल में जान सकते हैं। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका अर्थ पट्टी, जिसको हम हिंदी मतलब इसका जो मीनिंग है उसको कहते हैं इम्प्लीकेशन। अभी काफी इंपॉर्टेंट है अर्थ पट्टी और काफी इंटरेस्टिंग भी है। इसमें क्या होता है गाइज, अर्थ पट्टी के अंदर गाइज क्या होता है कि knowledge gain through seeing the relation between cause and effect. इसमें क्या होता है, कॉज एंड इफेक्ट के बीच में आप रिलेशनशिप बनाते हो, कारण और प्रभाव के बीच में संबंध को देखकर ज्ञान प्राप्त किया जाता है, जिसे क्या कहा जाता है, जिसे इम्प्लीकेशन कहा जाता है। सो, यहाँ पर एक एग्जांपल देखते हैं, मतलब यहाँ पे आप देख रहे हो ना कॉज एंड इफेक्ट। गाइस इस वर्ड को याद कर लो कि कई बार एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि indian logic में कॉज एंड इफेक्ट किस प्रमाणा में देखा जाता है। तो कॉज एंड इफेक्ट किसमें देखा जाता है, अर्थपट्टी में देखा जाता है। किसमें, अर्थपट्टी, मतलब इंप्लीकेशन में देखा जाता है। ठीक है, तो इस चीज को याद कर लो, रट लो, कुछ भी कर लो, मुझे नहीं पता, बस आपको याद हो जाना चाहिए कि कॉज एंड इफेक्ट जो है वो अर्थपट्टी के अंदर किया जाता है, जिसको हिंदी में कहते हैं कारण और प्रभाव। ठीक है, सो गाइस एक एग्जांपल लेके समझते हैं। If Devdutt is fat, Devdutt मोटा है, Devdutt does not eat in a day, Devdutt दिन में खाना नहीं खाता।
then then the following must be true कि देवदत्त जो है वो रात में खाना खाता होगा, तभी देवदत्त फैट है, क्योंकि हमें पता है कि जो ज्यादा खाना खाएगा, भर भर के ठूस ठूस के खाना खाएगा, वो क्या होगा, वो मोटा होगा। तो अगर देवदत्त दिन में खाना नहीं खाता, इसका मतलब वो खाना कब खाता होगा, रात में खाता होगा। समझ रहे हैं आप लोग? तो गाइज ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। If a person is healthy, एक पर्सन जो है वो काफी स्वस्थ दिख रहा है, and he did not sleep in night, और वो रात में सोता नहीं है, इसका मतलब क्या है, he must be sleeping in a day time, इसका मतलब वो दिन में सोता होगा। ऐसे कई लोग होंगे जो यहाँ मतलब एज आप देखा होगा कि नाइट ड्यूटी करते हैं लोग, है ना, नाइट में काम करते हैं, जैसे नाइट में वॉचमैन काम करते हैं, बेचारे जगते हैं रात में। इसके अलावा जो अमेरिकन कंपनी, अमेरिका की किसी कंपनी में काम करते हैं, मतलब जो इंडिया में खुली हुई ब्रांचें, तो वो अमेरिका वाली शिफ्ट में काम करते हैं, अमेरिकन डे टाइम में, तो इसका मतलब उनको नाइट में काम करना होता है, फिर वो दिन में सोते हैं, तभी तो वो हेल्दी रहेंगे। तो अगर इस तरीके का अगर आप कॉज एंड इफेक्ट निकालोगे तो उसको क्या कहा जाएगा, उसको अर्थपटी कहा जाएगा कि भाई अगर पर्सन हेल्दी है और वो रात में नहीं सोता, इसका मतलब पक्का वो दिन में सो रहा है। अगर दिन में भी नहीं सोएगा तो क्या हो जाएगा, वो पागल हो जाएगा, उसकी आंखें खराब हो जाएंगी, दिमाग काम करना बंद कर देगा। क्योंकि इंसान बिना खाए रह सकता है, अगर आप खाना नहीं खाओगे ना एक दो तीन दिन तो भी चलेगा, आप जिंदा रहोगे, लेकिन अगर आप सोओगे नहीं ना तो आप जिंदा नहीं रह सकते। आपके ऑर्गन्स काम करना बंद कर देंगे, आपके दिमाग काम करना बंद कर देगा, आपकी आंखें काम करना बंद कर देंगी, ठीक है। तो इसलिए कॉज एंड इफेक्ट जो होता है ये किसमें निकालते हैं, ये हम निकालते हैं अर्थपटी में। एक कॉज था कि वो रात में नहीं सोता है, हेल्दी भी है, इसका मतलब वो दिन में सो रहा होगा, तो ये कॉज था, उसका हमने इफेक्ट देखा, और जो आपस में रीजन बनाते हैं इस तरीके से वो अर्थपटी में होता है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट समझते हैं, नेक्स्ट आपका अनुपलब्धि। अब अनुपलब्धि क्या है guys, that is known as non apprehension. क्या बोलते हैं इसको हम, नॉन एप्रीहेंशन के नाम से जानते हैं। सो, अनुपलब्धि क्या होता है, means that is non recognition, non perception. This word refers to the pramana of non perception which consist in the presentive knowledge of negative fact. मतलब ये होता है कि भाई नाम से पता चला है, अनुपलब्धि का मतलब है किसी चीज का अनुपलब्ध होना, किसी चीज का एब्सेंट होना। क्या बोला जा रहा है, किसी चीज का एब्सेंट होना। किसी चीज के एब्सेंट होने से भी हम नॉलेज ड्रॉ कर सकते हैं, मतलब कुछ चीजें सीखी जा सकती हैं, नॉलेज गेन की जा सकती है। अगर कोई चीज नहीं हो तब भी चीजें सीखी जा सकती है, ठीक है। किसी चीज के एब्सेंट होने से भी नॉलेज गेन की जा सकती है। तो यहाँ पे वर्ड्स का यूज किया जा रहा है, देखिए आप देख सकते हैं, दैट इज नॉन रिकॉग्निशन, कोई वहां पे नहीं है, नॉन परसेप्शन, और जिसको हिंदी में कहते हैं हम लोग अनुपलब्धि, नॉन एप्रीहेंशन, ठीक है। एक एग्जांपल ले लेते हैं, अनुपलब्धि for the perception of the non existence of a thing, मतलब एक चीज का ना होना। नॉन एग्जिस्टेंस का मतलब क्या होता है, एब्सेंट होना, कोई चीज एब्सेंट है। सो एग्जांपल लेके बताता हूं मैं, अच्छे समझ में आएगा। Non existence of oxygen on planet means no life for human. अगर हमें एक प्लेनेट मिला और उस पर हमने देखा कि भाई वहां तो ऑक्सीजन है ही नहीं, नॉन एग्जिस्टेंस है, मतलब ऑक्सीजन क्या है वहां पर, ऑक्सीजन वहां पे एब्सेंट है, उस उस मार्स, मतलब मार्स बोल रहा हूँ, उस प्लेनेट पे ऑक्सीजन है ही नहीं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि वहां पर ह्यूमन के लिए कोई लाइफ नहीं है, ह्यूमन वहां जिंदा नहीं रह सकते। तो यहां से भी आप नॉलेज गेन कर रहे हो, समझ रहे हैं आप लोग कि मतलब किसी चीज के ना होने से, किसी चीज के एब्सेंट होने से भी नॉलेज गेन की जा सकती है। एक एग्जाम्पल और है, if there are lot of rats in house, एक घर में बहुत सारे चूहे हैं, घर में बहुत सारे चूहे हैं, so there is no cat in the house. इसका मतलब ये हो गया कि उस घर में बिल्ली नहीं है, उस घर में कैट नहीं होगी, इसलिए उस घर में बहुत सारे चूहे हो गए हैं। आपने किसी घर में बहुत सारे अगर चूहे देखे हैं तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब है भाई उस घर में बिल्ली नहीं है, और अगर बिल्ली है तो फिर चूहे नहीं हो सकते। समझ रहे हैं आप लोग। तो बिल्ली के ना होने से, एब्सेंट होने से भी आपने काफी सारी जो चीजें वो सीख ली, ठीक है। सीखा जा सकता है, नहीं सीखा जा सकता, तो बस यही है। तो ये था आपका अनुपलब्धि। अच्छा यार, इसमें एक चीज तो रहेगी आपकी, अनुपलब्धि फिफ्थ नंबर पे आता है, सिक्स्थ नंबर वाला जो है वो रह गया आपका। तो मैं आपको सिक्स्थ नंबर वाला बता देता हूँ होता है क्या ये, दैट इज शब्द। इसको क्या कहते हैं हम, इसको okay so guys this is the next pramana that is known as शब्द। इसको कहते हैं वर्बल टेस्टिमोनी, मतलब जो आपके शब्द होते हैं उनका यूज करके भी उन, मतलब जैसे सपोज करो अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप पढ़ सकते हो चीजों को, आपने बुक्स पढ़ ली, इसका मतलब आपने वर्ड्स का यूज किया, जो पहले से लिखे हुए वर्ड्स हैं उनका आपने यूज किया नॉलेज गेन करने में। So this is gain through verbal testimony. A lot of knowledge that we gain about the world is through verbal testimony. Text हो गए, सिंबल हो गए एंड वर्ड्स हो गए। तो इस तरीके से भी चीजों को समझा जा सकता है। जैसे सपोज करो आपको जुपिटर नहीं पता कि जुपिटर के बारे में, यूरेनस के बारे में नहीं पता, आपको मार्स के या वीनस के बारे में नहीं पता, तो आप क्या करते हैं, आप बुक्स पढ़ते हैं, आप वीडियोस देखते हैं, है ना, ये सुनो। तो कहीं ना कहीं ये मतलब कहा जा रहा है कि भाई जो आपका नॉलेज, जो आपके ज्ञान है, वो बुक पढ़ के टेक्स्ट के थ्रू, शब्द के थ्रू भी ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। आप लाइब्रेरी लाइब्रेरी में जाइए, देखिए दस तरह का ज्ञान प्राप्त होगा आपको। तो ये क्या है, ये इस तरह का जो ज्ञान होगा उसे शब्द के नाम से जाना जाता है, जाना जाता है। इस तरीके से फिर आप चीजों के बारे में लॉजिक निकाल, निकालना स्टार्ट कर देते हो। क्लियर हो गया, समझ में आएगा शब्द क्या होता है। अब यहाँ पर जो शब्द है इसको मैं आपकी पीडीएफ में डाल करके, मैं जब पीडीएफ अपलोड करूंगा तो वहां पे आपको ये मिल जाएगा। So guys don't worry. So अभी गाइस हमने क्या किया, हमने छह के छह जो आपके परमाणाज हैं उनको समझ लिया है। अभी आपको दिख रहा होगा प्रत्यक्ष, that is known as perception, दो तरह का होता है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। अनुमान, दैट इज इन्फरेंस, आप जहां पे अनुमान लगाते हो कि अच्छा धुआं निकल रहा है तो वहां पे आग लगी होगी, इस तरीके का जो आप अनुमान लगाते हो। उपमान मतलब कंपैरिजन, आप चीजों को कंपेयर करते हो और तुलना करके आप चीजों के बारे में ज्ञान प्राप्त करते हो। अर्थपटी, दैट इज इम्प्लीकेशन, अर्थपटी में क्या होता है, कॉज एंड इफेक्ट देखते हैं कि भाई ये बंदा मोटा है, दिन में नहीं खाता, इसका मतलब पक्का रात में खा रहा होगा, इस तरीके से। अनुपलब्धि क्या होता है, अनुपलब्धि में क्या होता है, नॉन एप्रीहेंशन, जैसे जिसको क्या कहते हैं हम, किसी चीज का एब्सेंट होना, अनुपलब्धि का मतलब एब्सेंट होना, कोई बंदा एब्सेंट है तो भी हम नॉलेज गेन कर सकते हैं। नेक्स्ट है शब्द, मतलब आप पढ़ करके शब्द का यूज करके भी काफी नॉलेज जो है वो गेन कर सकते हैं। तो जो छह के छह प्रमाणाज हैं, मैंने सभी को अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है विद एग्जाम्पल। I hope जो आपको चीजें वो समझ में आ गई होंगी अच्छे से। अब चलिए कुछ एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करवा देता हूँ, बिकॉज एमसीक्यूज की प्रैक्टिस मैं सोच रहा हूँ अभी करवा देता हूँ। indian logic ऐसा टॉपिक है जो मैं अगर मैं कंप्लीट खत्म करके करवाऊंगा तो शायद आप लोग भूल जाएंगे, इसलिए कुछ एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर लेते हैं हम लोग अभी से फटाफट से, ठीक है। तो चलिए फटाफट से एमसीक्यू समझते हैं। So first question is the Nyaya school of the Nyaya school hold that there are how many valid means of knowledge. कितने न्याय स्कूल का मानना है कि ज्ञान के कितने वैध साधन होते हैं, ये मानना है। तो बताइए कितने होते हैं, चार, छह, पांच, तीन। तो ये चार होते हैं। मैंने आपको न्याय स्कूल अभी पढ़ाया नहीं है, मैं आपको न्याय स्कूल पढ़ाऊंगा अपकमिंग क्लास में, तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। न्याय स्कूल में चार प्रमाण माने जाते हैं कि चार वैलिड मीन्स ऑफ नॉलेज होते हैं। अब वो नॉलेज कौन कौन से मैं बता देता हूँ। These are the four valid means of knowledge जो कि न्याय स्कूल मानता है। पहले आपका परसेप्शन दैट इज प्रत्यक्ष, देन इन्फरेंस अनुमान, कंपैरिजन उपमान and sound testimony that is शब्द, ठीक है। तो गाइज ये है ये चार, वैसे आपके प्रमाण टोटल छह होते हैं, उन छह में से केवल चार को वैलिड मीन्स ऑफ नॉलेज माना गया है। कहाँ पे? न्याय स्कूल में। तो चीज आप ये याद रखिए कि प्रमाण छह तरह के होते हैं, लेकिन न्याय स्कूल में केवल चार को ही वैलिड माना गया है। अब ये न्याय स्कूल क्या होता है मैं आपको अपकमिंग क्लासेस में बताऊंगा, बिकॉज मैं इसके ऊपर भी एक लेक्चर लूंगा। सो गाइस डोंट वरी, जिनको नहीं पता हम अपकमिंग क्लास में इन चीजों को समझेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं। अभाव of a thing is known through. अभाव क्या होता है? किसी वस्तु का भाव, अभाव के माध्यम से भी ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। तो अभाव का मतलब होता है किसी चीज का ना होना, कोई चीज एब्सेंट है तो वो क्या होती है बताइए? अर्थपट्टी होती है, अनुपलब्धि, अनुमान या वेदांता। तो गाइस ऑब्वियस सी बात है अनुपलब्धि, याद है अनुपलब्धि का मतलब होता है किसी चीज का एब्सेंट होना, किसी चीज के ना होने से भी हम ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि किसी प्लानिट पे ऑक्सीजन नहीं है तो वहां से क्या ज्ञान प्राप्त होता है? वहां से ये ज्ञान प्राप्त होता है कि वहां पर ह्यूमन के लिए लाइफ नहीं है, है ना। So that is non recognition, non perception, जिसको हम क्या कहते हैं अनुपलब्धि। नेक्स्ट गाइस क्या है इसमें, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the meaning of upman in Sanskrit. उपमान को संस्कृत में क्या कहते हैं? This is PYQ question, ये आपका क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो क्या कहते हैं बताओ? इंप्लीकेशन, कंपैरिजन, इन्फेरेंस और परसेप्शन। बताइए क्या होता है उपमान? याद है मैंने अभी आपको कराया है, छह प्रमाणास में से एक प्रमाण आपका उपमान भी होता है, तो वो क्या होता है बताइए सोच के। निर्धार, तुलना, अनुमान, अनुभूति, क्या होता है? हाँ जी सोच लिया गाइस, वेरी गुड। आपने अगर सही आंसर किया है दैट इज कंपैरिजन, चीजों का option number B that is comparison. उपमान में क्या होता है, हम कंपैरिजन करते हैं, ठीक है, तुलना करते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है? उपमान कहा जाता है। क्लियर हो गया? अभी हमने डिस्कस किया थोड़ी देर पहले, यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा that is which of the following involve direct sense. इसमें से डायरेक्ट सेंस किसमें हम यूज करते हैं? वर्बल टेस्टिमनी नहीं, इन्फरेंस नहीं, परसेप्शन यस, कंपैरिजन में भी नहीं होता, तो परसेप्शन में होता है। आपको पता है ना, परसेप्शन, अनुमान। स्टार्टिंग में हमने समझा था जो आपका पहला प्रमाणा होता है दैट इज परसेप्शन। दो तरह का होता है ना, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, याद है? तो डायरेक्ट सेंस जहाँ पे आप यूज करते हो, अपने पांच सेंस होते हैं ना जो आपके, सो जो आपके सॉरी जो आपके सिक्स सेंस होते हैं, अगर आप इनका यूज करेंगे, इनका यूज करते हुए अगर आप किसी चीज के बारे में नॉलेज गेन करते हैं तो उससे क्या बोलते हैं, परसेप्शन कहते हैं। हमने अभी डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले ही, है ना। तो ये आपके दो तरह के होते हैं, कौन कौन सा? डायरेक्ट परसेप्शन जैसे दैट इज अनुभव, और इनडायरेक्ट परसेप्शन दैट इज स्मृति। क्लियर है? अभी डिस्कस किया थोड़ी देर पहले ही हमने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, pramana which relies on implication. Implication मतलब निर्थार्थ, याद है निर्थार्थ, बताइए कौन सा होता है? अर्थपटी, अनुपलब्धि, अनुमान या परसेप्शन, बताइए क्या होता है? इंप्लीकेशन किसमें होता है, याद है मैंने आपको बताया था इंप्लीकेशन, जहां पर कॉज एंड इफेक्ट का यूज किया जाता है। इंप्लीकेशन का मतलब क्या होता है? कॉज एंड इफेक्ट, कॉज और इफेक्ट आप देख रहे हो तो कौन किसमें होता है कॉज एंड इफेक्ट? अर्थपटी, अनुपलब्धि, अनुमान और परसेप्शन। तो गाइस सभी को पता है किसमें होता है, अर्थपटी में होता है। तो option number A is the right answer. थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया, अभी अर्थपटी क्या है हम दोबारा देख लेते हैं। अर्थपटी में क्या होता है? Gain knowledge through the cause and effect. याद है देवदत्त फैट है, देवदत्त दिन में नहीं खाता, इसका मतलब रात में खाता होगा, तो ये क्या था? ये आपका अर्थपटी कहलाता है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अद्वैता वेदांता में कितने तरह के प्रमाणास में बा, की बात की गई है? तो जो हमने छह प्रमाणा समझे हैं ना, जो सिक्स प्रमाणा समझे हैं, ये हमने अद्वैता वेदांता के समझे हैं। अद्वैता वेदांता के अंदर छह प्रमाणास जो हैं वो होते हैं। तो आपसे अगर ये पूछा जाए कितने प्रमाणा होते हैं तो टोटल टोटल छह प्रमाणास होते हैं जो हमने डिस्कस किए हैं अभी, है ना। तो छह प्रमाणास कौन कौन से हैं, नाम बताइए। प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान, अर्थपटी, अनुपलब्धि और शब्द। टोटल छह प्रमाणास होते हैं जो कि आपको ट्रथ बताते हैं, नॉलेज आपको गेन करने में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, there are how many system या schools in the Indian philosophy. Indian philosophy में कितने तरह का स्कूल, स्कूल का मतलब होता है सोच, कितनी तरह की सोच होती है, कितने तरह का खुद का अपना एक सोच। जैसे धर्म होते हैं, धर्म की अपनी अपनी सोच होती है। हिंदू धर्म का एक अलग विचारधारा है, मुस्लिम धर्म की एक अलग विचारधारा है, ऐसे क्रिश्चियन की अलग अलग विचारधारा है। तो मतलब सभी की विचारधारा अच्छी है, सभी कहते हैं कि ह्यूमैनिटी इज द ग्रेट, हम कह सकते हैं कि मतलब एक अच्छा धर्म है, लेकिन सभी की एक विचारधारा में थोड़ा बहुत डिफरेंशिएशन पाया जाता है। ऐसे ही जो हमारे लॉजिक हैं, जो हमारी सोच है, इन लॉजिक में भी कहीं ना कहीं डिफरेंस पाया जाता है। तो ये कितने तरह के सिस्टम, कितने तरह के लॉजिक जो है इंडियन फिलोसफी में पाए जाते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन गिवन है आपको, बताइए कितने होते हैं। वैसे मैं मैंने आपको अभी पढ़ाया नहीं है ये, मैं आपको अपकमिंग क्लास में पढ़ाऊंगा ये। तो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, option number D that is six. छह तरह के स्कूल्स ऑफ इंडियन फिलोसफी पाए जाते हैं। अभी छह कौन से, एक बार नाम देख लेते हैं छह के छह के। सो, यहाँ पर six major schools of orthodox that is Astika, In Indian Hindu philosophy, Nyaya school of logic, Vaisheshika school of logic, Samkhya, Yoga, Mimamsa and Vedanta. अभी जो हम डिस्कस करें ना अद्वैता वेदांता, अभी जो हमने डिस्कस किया that was Advaita Vedanta, जिसमें सिक्स प्रमाणाज होते हैं। नव्य न्याय स्कूल में टोटल छह प्रमाणाज माने जाते हैं, तो यही छह प्रमाणाज जो हैं इसमें चार की बात इसमें की गई है। वैशेषिका, समख्या, योगा, मीमांसा। मीमांसा के बारे में और, और इन जि, जि, जितने भी यहाँ पे स्कूल लिखे हुए हैं मैं आपको अपकमिंग क्लासेस में बताऊंगा इनके बारे में, सो डोंट वरी, हम इनको समझेंगे अभी, ठीक है। ये मैंने ज़्यादा यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया बिकॉज आज हमने जस्ट प्रमाणा सीखा है, मैं अपकमिंग क्लास में इसके बारे में भी समझाऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे गिवन है, that is if a person is healthy and he don't sleep in night. एक पर्सन हेल्दी है और वो रात में नहीं सोता है, then he must be sleeping in day time, इसका मतलब वो दिन में सो रहा होगा। तो ये किस तरह का लॉजिक है? ये अर्थपटी है, अनुपलब्धि, अनुमान या परसेप्शन। सो दैट इज अर्थपटी, जहां पे आप कॉज एंड इफेक्ट की बात कर रहे हो, है ना, that is known as अर्थपटी। So this is option number A. Clear हो गया। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, knowledge gaining through seeing the relation between cause and effect. Next question है, a lot of knowledge that we gain about the world is through verbal testimony. Verbal testimony का यूज करके भी दुनिया के बारे में ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है, मौखिक गवाही के माध्यम से भी। तो वो क्या है? उसको शब्द कहते हैं, अनुपलब्धि कहते हैं, अनुमान या परसेप्शन कहते हैं। दैट इज शब्द। शब्द में क्या होता है, हम वर्बल टेस्टिमनी जिसको हम कहते हैं, मतलब वर्ड्स का यूज करते हुए भी हम बहुत तरह का ज्ञान जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। So option number A is the right answer, because यहाँ पर क्या होता है, वर्बल टेस्टिमनी में टेक्स्ट होता है, सिंबल होते हैं, वर्ड्स होते हैं, जिनका यूज करके आप बहुत सारा गेन नॉलेज जो है वो गेन कर सकते हैं। आई होप जो चीजें आपको समझ में आई हैं, क्लियर हो गई हैं। अगर क्लियर होगी तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप इस क्लास को एक बार और देख लीजिए, आपको चीजें और अच्छे समझ में आ जाएंगी, ठीक है। जिन बच्चों ने पहली बार indian logic की क्लास ली है, जिंदगी में पहली बार ही देखा है, इनको इतना आइडिया नहीं होगा। जिन बच्चों ने पहले एक बार क्लास ले रखी है या जिनका सेकंड अटेम्प्ट है इस एग्जाम का, तो उनको आइडिया इस बारे में कि भाई क्या होता है indian logic और किस तरीके से इसके अंदर चीजें गिवन होती हैं। तो अगर आपका पहला पहली बार अगर आपने इस क्लास को अटेंड किया है, indian logic को अगर आपने जिंदगी में पहली बार ही देखा है, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप इस एक, एक बार इस क्लास को और देख लें, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, मतलब एक आध दिन का गैप करके एक बार इस क्लास को और देख लेना, ताकि आपको छह के छह प्रमाण और अच्छे से क्लियर हो जाए। वैसे मैंने इन प्रमाणास को बहुत ही ईजी बनाने की कोशिश की है, बहुत ईजी लैंग्वेज में समझाया है विद एग्जाम्पल। अगर आप इन चीज़ों को बुक में देखेंगे तो इतना ईजी तरीके से नहीं समझाया है जितना ईजी तरीके से मैंने इन चीज़ों को समझाने की यहाँ पर कोशिश की है, ठीक है। सो सो गाइस, जिस तरीके से मैंने आज की क्लास में आपको पढ़ाया है, इसी तरीके से मैंने कंप्लीट कोर्स डिजाइन किया हुआ है for paper 1 commerce management and political science.
देखो गाइज, सिंपल सा फंडा है कि इस एग्जाम को अगर आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करना है तो आपको एग्जाम टारगेटेड स्टडी करने की जरूरत है। आपको आज की क्लास को अटेम्प्ट करने के बाद अटेंड करने के बाद पता चल ही गया होगा कि एग्जाम टारगेटेड स्टडी ही करनी चाहिए आपको। देखो, एक सिंगल टॉपिक को पढ़ने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, आप बहुत ज़्यादा इन डेप्थ पढ़ सकते हो, लेकिन अगर इन डेप्थ से क्वेश्चन नहीं आते तो क्या फ़ायदा है ऐसी स्टडी करके। तो इसलिए एग्जाम टारगेटेड एग्जाम टारगेटेड पढ़ो, टू द पॉइंट पढ़ो, जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उतना पढ़ो ताकि आपका एग्जाम क्रैक हो जाए। और क्योंकि सिलेबस ऑलरेडी इतना लेंदी है आपका पेपर वन पेपर टू मिला करके, तो बहुत ज़्यादा इन डेप्थ ना पढ़ के अगर आप इतना पढ़ लेते हो जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो एग्जाम ईजिली क्रैक हो जाएगा और मल्टीपल टाइम आप रिवाइज भी कर पाओगे इस तरीके से। सो फर्स्ट अटेम्प्ट में डेफिनेटली इस एग्जाम को क्रैक किया जा सकता है। सो, अभी हमने दिसंबर 2024 वाला जो सेशन है इसके लिए हमने कोर्सेज आपको सभी को अवेलेबल करवा दिए जो कि सिक्स मंथ ड्यूरेशन के हैं। इसमें सिक्स मंथ के लिए paper one commerce management political science भी अवेलेबल है, प्लस इन सभी की कॉम्बो कोर्सेज भी हमने सिक्स मंथ ड्यूरेशन में आपको अवेलेबल करवा दिए हैं। सबसे अच्छी बात यह कि कंप्लीट कंटेंट बाइलिंगुअल है, जैसे कि आज की क्लास में मैंने आपके साथ डिस्कशन किया है। कंप्लीट कंटेंट बाइलिंगुअल होगा इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम में। हंड्रेड मॉक टेस्ट मिलेंगे आपको प्रैक्टिस करने के लिए जो कि बाइलिंगुअल होंगे, और इसके अलावा पीडीएफ नोट्स होंगे जिनको डाउनलोड करके आप मल्टीपल टाइम रिवीजन कर सकते हो और इनफैक्ट आप चाहो तो प्रिंट आउट भी निकाल सकते हो। Complete content NTA question asking pattern होगा, एक सिंगल मिनट आपका वेस्ट नहीं होगा। ए टू जेड जो चीज़ें हैं आपको कंप्लीटली एग्जाम टारगेटेड टारगेटेड मिलेगी इन कोर्सेज के अंदर। तो किस तरीके से ज्वाइन कर सकते हो, सिंपली गूगल प्ले स्टोर से आपको एग्जाम मेंटर ऐप इंस्टॉल करनी है। अगर आप आईओएस यूजर हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कमेंट बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। अगर आप अभी से रिवीजन करना स्टार्ट करेंगे तो चीज़ें आप टाइम से फिनिश कर पाएंगे और इसके अलावा मल्टीपल टाइम रिवीजन कर पाएंगे जिसके थ्रू आपका एग्जाम ईजिली क्रैक हो जाएगा। So thank you so much for watching this video. Share this video with all NET aspirants and subscribe for UGC update and assistant professor job updates. Guys, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में. Till then, keep watching UGC NET Mentor. Thank you so much.